नमस्कार दोस्तों, आज मैं आप सभी से बात करूंगी एक ऐसी समस्या के बारे में जो बच्चों में काफ़ी पाई जाती है। बढ़ते बच्चों में स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं लगी ही रहती हैं और उन्हीं में से एक है पेट में कीड़ों का होना। पेट में कीड़ों का होना यानी कि आंतों में कीड़ों का होना, जैसे कि थ्रेड वॉर्म, पिन वॉर्म्स। ऐसा नहीं है कि पेट में कीड़े सिर्फ बच्चों में पाए जाते हैं, पेट में कीड़े बड़ों में भी हो सकते हैं। तो आज हम लोग इसी समस्या के बारे में चर्चा करेंगे। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगी कि किन कारणों की वजह से पेट में कीड़े हो सकते हैं। उसके बाद आप कैसे पता लगाएं कि बच्चे के पेट में कीड़े हैं, ऐसे मैं आपको कुछ सिम्टम्स बताऊंगी। उसके बाद अंत में मैं आपको बताऊंगी इसका सोल्यूशन, यानी कि किन होम्योपैथिक दवाइयों को लेकर बच्चों के पेट के कीड़े की समस्या बिल्कुल दूर की जा सकती है और ना ही सिर्फ बच्चों की बल्कि बड़े भी इन दवाइयों को ले सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगी कि क्या कारण है जिनकी वजह से पेट में कीड़े की समस्या हो सकती है। कई बार क्या है, कंटेमिनेटेड फूड खा लिया जाता है, यानी कि बाहर से खाना मंगाया वो खा लिया जो कि साफ़ हाथों से नहीं बना है। इसके अलावा कंटेमिनेटेड वाटर की वजह से भी हो सकता है, बाहर का खुला और गंदा पानी पी लिया गया हो, या फिर कुछ पत्तेदार सब्जियां जो हैं वो अच्छे से धुली ना हो, अच्छे से पकी ना हो, तो उनमें भी ऐसे पैरासाइट्स जो हैं मौजूद हों और वो खाकर भी बच्चा बीमार हो सकता है। इसके बाद गंदा मीट खा लिया हो उसकी वजह से भी हो सकता है। या कई बार क्या होता है, बच्चे के नाखून काफ़ी बड़े रहते हैं, उनमें गंदगी जमा रहती है और उन्हीं हाथों से बच्चा खाना खा लेता है। इसके बाद क्या है, बच्चा पूरी तरह से हाइजीन मेंटेन नहीं कर रहा है, यानी कि वॉशरूम जाकर हैंड वॉश अच्छे से नहीं कर रहा है, तो उसकी वजह से भी पेट में कीड़े हो सकते हैं। अब हम बात करेंगे कि आप कैसे पता लगाएं कि आपके बच्चे को हो सकता है कि पेट में कीड़े की प्रॉब्लम हो। अगर बच्चा बार-बार जो है शिकायत कर रहा है पेट के दर्द की, या आप चेक कीजिए क्या बच्चे के स्किन पर सफ़ेद रंग के दाग हो रखे हैं, या बच्चा सोते वक्त अगर दांत किड़किड़ाता है, या उसके मुंह से लार भी टपक रही है, और बच्चा जो है शरीर से पनप नहीं रहा, यानी कि काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर है, क्योंकि जो ये आंतों में कीड़े होते हैं ये अपना खाना जो है उन आंतों से ही लेते हैं, उसी का पदार्थ खाते हैं और वही का खून चूसते हैं। कई बार बच्चा के पॉटी में भी खून भी आ जाता है। अब मैं आपको बताऊंगी कि कौन सी homeopathic medicine हैं जो कि इस प्रॉब्लम से बहुत अच्छे से निजात दिला सकती हैं। तो सबसे पहले आएगी सिना 200। ये मैं आपको बड़ों के लिए बता रही हूँ। सिना 200 की दो ड्रॉप सिंगल डोज होगी एक चौथाई कप पानी में, सिर्फ सुबह में खाली पेट। उसके बाद दिन में तीन बार लेंगे सेंटोनियम 30, उसकी पाँच पाँच बूंदें एक चौथाई कप पानी में। अगर प्रॉब्लम काफ़ी ज़्यादा सिवियर है तो सेंटोनियम थ्री एक्स लेंगे, दो दो गोलियाँ दिन में तीन बार। अब मैं आपको बताऊंगी कि बच्चों को ये दवा कैसे देनी है। बच्चों के लिए सिना 30 सिर्फ दो बूंदें सुबह में खाली पेट देनी है और सेंटोनियम 30 दिन में तीन बार देंगे, दो दो बूंदें एक चौथाई कप पानी में मिलाकर।
ये जो दवाएं हैं इसका कोर्स है, आप पहले 10 दिन तक ये कोर्स पूरा कीजिए, उसके बाद 5 डेज़ का वेटिंग पीरियड होता है। उसके बाद अगर आपको लग रहा है ये प्रॉब्लम जो है ख़त्म हो गई है, सिम्टम्स नहीं आ रहे हैं, तो आप ये दवाइयाँ यहीं स्टॉप कीजिए। अगर आपको लग रहा है कि अभी और कंटिन्यू करनी चाहिए तो 10 डेज़ का कोर्स आप दोबारा रिपीट भी करा सकते हैं। दोस्तों, पेट में कीड़े की समस्या संबंधित यदि आपको कोई भी क्वेश्चंस हैं तो आप नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में मुझसे लिखकर मुझसे पूछ सकते हैं। और आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई है। अगर आप मेरे चैनल में नए हैं, आपने अब तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा, सो दैट आपको इस तरह की इन्फॉर्मेशंस जो है वो रेगुलर मिलती रहें। तो दोस्तों, मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। Till then stay safe, stay healthy, good luck.